नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों को खुली जेल में रखे सीएम hemant। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों को खुली जेल में शिफ्ट करें। क्यों उन्हें खुली जेल में न रख नॉर्मल जेल में रखा जा रहा है। ओपन जेल मैनुअल में अगर किसी तरह के बदलाव की जरूरत हो तो वो भी करे। आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों को मिलने वाली राशि के विमुक्ति को सरल बनाए। मुख्यमंत्री गुरुवार को लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट की गतिविधियों के संदर्भ में आयोजित समीक्षा बैठक में अधिकारियों को आदेश दे रहे थे। झारखंड में एक बार फिर भारी बारिश के आसार हैं। म्यांमार में चक्रवात बन रहा है, इसका असर 25 और 26 सितंबर को झारखंड में पड़ सकता है। बता दें, अगले 24 घंटे में इसके बंगाल की खाड़ी में सक्रिय होने की उम्मीद है। इससे 25 और 26 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार शुक्रवार को अधिक बारिश हो सकती है। ranchi समेत कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात की आशंका है। इंग्लैंड व आयरलैंड में पढ़ेंगे झारखंड के आदिवासी युवा। पहली बार सरकारी खर्च पर राज्य के आदिवासी छात्र इंग्लैंड, आयरलैंड और अन्य देशों में उच्च शिक्षा ग्रहण करेंगे। झारखंड सरकार की महत्वाकांक्षी मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना के कारण यह संभव हो सका है। बता दें, योजना के पहले चरण में आदिवासी जनजाति के छह छात्रों का चयन इस छात्रवृत्ति के लिए किया गया है। गुरुवार को इन सभी छात्रों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने समारोह पूर्वक सम्मानित किया और बेहतर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी। एससी एसटी पर होने वाले अत्याचारों की निगरानी के लिए कमेटी पुनर्गठित। झारखंड में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के विरुद्ध होने वाले अत्याचारों की निगरानी के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक कमेटी पुनर्गठित की गई है। एससी एसटी अत्याचार निवारण नियमावली उन्नीस सौ पंचानवे के प्रावधानों के तहत राज्य स्तरीय उच्च शक्ति प्राप्त सतर्कता और अनुश्रवण समिति का पुनर्गठन किया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में गठित इस समिति में कल्याण मंत्री चंपई सोरेन, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, महिला विकास मंत्री जोबा मांझी, राज्यसभा सदस्य शिबू सोरेन, समीर उरांव लोकसभा सदस्य सदस्य सभी बनाए गए। सीएम hemant ने नक्सलियों के सप्लाई चेन को ध्वस्त करने का दिया आदेश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नक्सल गतिविधियों को रोकने को लेकर चल रही सरकारी कवायद की जानकारी लेने के लिए गृह विभाग की समीक्षा की। मौके पर उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया कि खनन में उपयोग होने वाले विस्फोटक नक्सलियों तक न पहुंचे, इस पर नजर रखें। समीक्षा के दौरान मुख्यमंत्री ने राज्य के खूंटी, ranchi, सरायकेला, चाईबासा, कोल्हान क्षेत्र, पारसनाथ, बूढ़ा पहाड़ और बूढ़ा पहाड़ छत्तीसगढ़ एवं चतरा, गया, पलामू, औरंगाबाद सीमा क्षेत्र की भी जानकारी ली।
दिल्ली में 25 को गृह मंत्री अमित शाह से मिलेंगे सीएम हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 25 सितंबर को सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल के साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से दिल्ली में मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात में वे जाति आधारित जनगणना और सरना कोड जनगणना में शामिल करने की मांग उठाएंगे। इस बैठक में भाजपा की सहयोगी आजसू पार्टी का भी साथ मिलेगा। इसके अलावा झारखंड कांग्रेस, राजद और वाम दलों के भी प्रतिनिधि मौजूद रहेंगे। बता दें, झामुमो महासचिव सुप्रीमो भट्टाचार्य ने बताया कि भाजपा समेत सभी दलों से सर्वदलीय शिष्टमंडल में शामिल होने का आग्रह किया गया है। बता दें कि झारखंड में जाति आधारित जनगणना की मांग हो रही है। रांची रिम्स से फरार हार्डकोर नक्सली मुजफ्फरपुर से गिरफ्तार। रांची के रिम्स से पाँच दिन पहले फरार सजायाफ्ता हार्डकोर नक्सली कृष्ण मोहन झा उर्फ अभय जी उर्फ काली जी को गुरुवार के भोर में मुजफ्फरपुर के पुरानी बाजार स्थित एक सराफा के घर से दबोच लिया गया है। बता दें, मुजफ्फरपुर नगर थाना और रांची के बरियातू थाना की संयुक्त पुलिस कार्रवाई में सरनादाता सराफा कारोबारी मुकेश कुमार को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक कृष्ण मोहन की फरारी में भी मुकेश ने मदद की थी। रांची पुलिस ने मौके से दो मोबाइल जब्त भी की है। रिजल्ट सुधारने के लिए जैक ने मांगा अंक पत्र। राज्य में मैट्रिक और इंटरमीडिएट पूरक परीक्षा में अपना रिजल्ट सुधरवाने के लिए शामिल हुए छात्र छात्राओं का झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने अंक पत्र मांगा है। छात्र छात्राओं को परीक्षा पूर्व ही अंक पत्र जैक में जमा करने का निर्देश दिया गया था, लेकिन किसी ने जमा नहीं किया और कई ने परीक्षा दे दी है। बता दें, जैक ने सभी जिलों को जिलावार ऐसे छात्र छात्राओं की सूची भेजी है। ऐसे छात्र छात्राओं का 2021 का जारी वार्षिक परीक्षा फल तो रद्द कर दिया गया है। अगर उनके अंक पत्र की मूल प्रति जमा नहीं होती है तो उनके पूरक परीक्षा का रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की तिथि 30 सितंबर तक। अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग झारखंड सरकार के द्वारा पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के आवेदन करने की तिथि बढ़ा दी गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 30 सितंबर तक कर दी गई है। बता दें, रांची जिला अंतर्गत अभी तक करीब 4000 आवेदन ही किए गए हैं, जबकि कॉलेज व शैक्षणिक संस्थानों के द्वारा अभी तक करीब उनतीस सौ आवेदनों को कॉलेज स्तर पर वेरीफाई किया गया है। झारखंड के राहुल राज राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार से पुरस्कृत। देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान 25 लाख से अधिक स्वयंसेवकों ने अपनी जान की परवाह किए बिना जागरूकता और राहत गतिविधियों में जिला प्रशासन का हाथ बटाया। सेवा करने के दौरान कुछ स्वयंसेवकों और कार्यक्रम अधिकारियों को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। वे राष्ट्रीय सेवा योजना अवार्ड 2019-20 समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने झारखंड के बीआईटी मेसरा के एनएसएस स्वयंसेवक राहुल राज को समाज सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए पुरस्कृत किया है।
उनतीस सितंबर से ranchi से गोड्डा के लिए चलेगी स्पेशल ट्रेन। ranchi गोड्डा ranchi के बीच नई त्रिसाप्ताहिक स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा रेलवे ने की है। बता दें ट्रेन संख्या जीरो छियासी जीरो चार गोड्डा ranchi स्पेशल ट्रेन का उद्घाटन उनतीस सितंबर को गोड्डा से दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट में होगा। वहीं ranchi गोड्डा स्पेशल ट्रेन का नियमित परिचालन ranchi से तीस सितंबर और गोड्डा से एक अक्टूबर से होगा। बता दें ट्रेन संख्या जीरो छियासी जीरो तीन ranchi गोड्डा स्पेशल ट्रेन तीस सितंबर से प्रत्येक मंगलवार, गुरुवार एवं शनिवार को ranchi से प्रस्थान करेगी। बाबा बैद्यनाथ के दर्शन के लिए ई पास लेने में परेशानी। बाबा मंदिर में दर्शन पूजा के लिए जारी किया गया दूसरा लिंक भी कारगर नहीं दिख रहा। बता दें इसमें कई खामियां हैं। यही वजह है कि अव्यवस्था से बचने के लिए मंदिर प्रशासन की ओर से सभी भक्तों को प्रवेश दिया जा रहा है। बता दें गुरुवार से darshan dot Babadham dot O R G website का लिंक ई पास के लिए जारी किया गया था। इसका लिंक जारी होते ही एक सप्ताह तक स्लॉट बुक भी हो गया, लेकिन ई पास का प्रिंट आउट नहीं निकलने के कारण परेशानी हो रही है। किसी तरह की अव्यवस्था व हंगामे की स्थिति उत्पन्न नहीं हो, इसके लिए प्रशासन ने गुरुवार सुबह से ही आए भक्तों को कोरोना नियम का पालन कराते हुए पूजा कराने की व्यवस्था को जारी रखा है। सरायकेला में लगेगा दूसरा ऑक्सीजन प्लांट। Jharkhand के सरायकेला सदर अस्पताल के बाद अब कुचाई के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में जिले का दूसरा ऑक्सीजन प्लांट लगेगा। बता दें पीएम केयर फंड से बनने वाले इस पीएसए ऑक्सीजन प्लांट का शिलान्यास 25 सितंबर को किया जाएगा। शिलान्यास कार्यक्रम की तैयारी शुरू कर दी गई है। सरायकेला खरसावां जिला के civil surgeon doctor Vijay Kumar. Jamtara से नौ साइबर क्रिमिनल अरेस्ट। Jharkhand के जामताड़ा जिले में साइबर अपराधियों के खिलाफ पुलिस लगातार अभियान चला रही है। बता दें साइबर थाना व हिमाचल प्रदेश की पुलिस ने नारायणपुर व कर्माटांड थाना क्षेत्र से कुल नौ साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। अपराधियों के पास से 24 मोबाइल, 36 सिम, 10 एटीएम, 11 पासबुक, एक चेकबुक व एक बाइक जब्त किया गया है। बता दें गुरुवार को साइबर थाना में एसपी दीपक कुमार सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी है। जीत राम मुंडा के स्वजनों से मिले रघुवर दास। भाजपा के एसटी मोर्चा के ग्रामीण जिला अध्यक्ष जीत राम मुंडा की हत्या के दूसरे दिन पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास और सांसद संजय सेठ स्वजनों से मिलने पहुंचे। जीत राम के स्वजनों से मिलकर घटना के प्रति दुख जताया। रघुवर दास ने कहा कि चिंता नहीं करें, हम आपके साथ हैं। पार्टी कार्यकर्ताओं को कहा कि जीत राम के परिवार को किसी तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए, किसी तरह की दिक्कत हो तो मुझे बताएंगे। उन्होंने कहा कि जीत राम के परिवार को तत्काल एक लाख रुपए दिए जाएंगे।
JSSC परीक्षा से हिंदी भाषा को हटाने के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दाखिल। सरकार की ओर से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा नियमावली 2021 बनाई गई है। इसमें राज्य के संस्थानों से दसवीं और प्लस टू योग्यता वाले अभ्यर्थियों को ही परीक्षा में शामिल होने की अनिवार्यता रखी गई है। इसके अलावा चौदह स्थानीय भाषाओं में से हिंदी और अंग्रेजी को बाहर कर दिया गया है, जबकि उर्दू, बांग्ला और उड़िया सहित बारह अन्य स्थानीय भाषाओं को रखा गया है। इस नियमावली को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है। बता दें, प्रार्थी कुशल कुमार और रमेश हंसदा की ओर से दाखिल याचिका में नई नियमावली को असंवैधानिक घोषित करने की मांग की गई है। अधिवक्ता अपराजित भारद्वाज, कुमारी सुगंधा और तान्या सिन्हा ने बताया कि नई नियमावली में राज्य के संस्थानों से ही दसवीं और प्लस टू की परीक्षा पास करने की अनिवार्यता किया जाना संविधान की मूल भावना और समानता के अधिकार का उल्लंघन है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.